लोक अस्था का महापर्व छट के दूसरे दिन महा चटवर्तियों ने खरना किया इसके साथ ही 34 गंटे का निर्जला उपवाद सुरू हुआ है पटना में चटवर्तियों ने गंगास नानकर खरना का परसाथ त्यार किया जिसके बाद बगवान भासकर विदी विदान के साथ पूजा अर्चना बगवान भासकर की की गई इसका जैजा लिया है लाइव सवन समवादाता विवेक रोय ने आसा का मा पर चट का अधिर्टिय देने और आज चटवर्ति बरही पावन रूप से अधिकरना का परसाथ बनाती है और लोगों के भी बाट कर परसाथ को वितन करती है और कहा जाता है कि ये मा परसाथ बताया जाता है और ये परसाथ जितने लोगों के बीच जाता है उतन ही भागवान का अधिवाद उन्हें प्राप्त होती है और हमारे बीच दिगा की चट वरती हैं जो कि हर साल की तरह इस बार भी चट का पूजा करते हैं और हर साल करते हैं ये नजारा दिगा का केत्नमक्तिरान में का नजारा है और घर में चो चट वरती की तरह पूजा नपरता है कया छलने वालिए छट पुजा । क्या कुछ throwing x मांगती उपना बच्चा लोग अच्छा रहे हैं अफ ये कहें कि भागवान भाजकर जो कि प्राकितिक. तीक यह न operators होती है और हर सर्व घाट गाट, तलाब थिवश्क पूजा करता आप कहां पर करते हैं हम तो घाट पे करते हैं क्या इसा रहता है जीरा प्रसाशन का घाटों का सापसपाई और ये लाइट की बवस्ता बहुत अच्छा है कितने सालों से कर रहे हैं बाड़ा तेरो सालों गया है चलिए और भी कई लोगों से बात करेंगे कि छट का समय है और पावन महीना चर रहा है और छट कातिक पुनिमा चट्ते ही ओटो हो बंस हो या किसी भी जिक्से में छट का धुन जो की गुन गुनाने लगती है तो छट पुजा का आज अच्छा दिन है और आज खर्णा का दिन है खर्णा का प्रसाथ चट वरती बनाते हैं कि चट का दो लब्ज गीत गा कर लोगों को सुनाए कि किल वाजे फरेला घैवत से ओही पर सुगा में रड़ा सुगा नी के मरे बोधानुस से सुगा गिरी मुरुचा कितने वजे आप घर से निकलेंगे घाट की और जाएंगे? साड़े तीन चार बजे निकल जाएंगे. कितने सालोर से पुजा करने है? हमको तो बीज-बाइस साल हो जाएंगे. यह पुजा कितके लिए किया जाता है? पती, बच्चा, सुख सांती बना रहे, बढ़ियां से रहे. यह चट बड़ती के हमने में बात किया है, हवड़ाल साल के तरह चट पर्व, यह बिहार का नहीं, देश और पर्देश का सब्से बड़ पर्व है. और यह बिहार में नहीं, आपको बात करें, तो लंडन हो, अमेरिका हो, सभी जगा जो बिहार के लोग हैं, वो अपनी हिंदू रिती विवास के साथ, यह चट पुजा की पनपरा निवाते आ रहे हैं. और बिहार, बिहार यानि चट पुजा, चट पुजा यानि वो खड़ना का परसाथ, खड़ना परसाथ वो जिसकी पहचान उस ठेकुए से होती है, जो कि चार दिन दिवसिये के बाद जो पारन का समयाता है, जो घार पे जो मैला, और सुरी की, उगते हुए की पुजा करत करते हैं कि चट वर्तियों को, को अगर यातायात में कभी दिखते हुई तो उन्हें घात तक समय से पहले पहुचाने का खश्ट करें, और सबी को चट पुजा की हारदी बदाए,